Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल पे आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the treatment and management of a disease rheumatoid arthritis. And this is our part 3 video lecture on this topic, and today we discuss in detail about how to manage this disease and how to make the proper treatment for a rheumatoid arthritis. So उसके रिलेटेड जो अलग-अलग टेक्निक्स है जिसके लिए कि समझो कि हम मेडिकेशन से उसको ट्रीट करने का स्टार्ट करते हैं, also by using the various surgery, अलग-अलग जो थेरेपी परफॉर्म की जाती है, तो सभी के बारे में हम ये लेक्चर के अंदर डिटेल में स्टडी करेंगे। So let's start in this lecture. So first of all rheumatoid arthritis. तो पार्ट 1 और 2 में हमने डिसीज के कोजेस के बारे में देखा, उसका जो डिटेल इंट्रोडक्शन हमने देखा, उसके बाद जो डिसीज होने के बाद जो साइन एंड सिम्टम्स जो डेवलप होते हैं वो सभी को हमने डिस्कस किया था। आफ्टर that diagnosis कैसे होता है डिसीज का, कि कोजेस, साइन एंड सिम्टम, उसके बाद जो डिटेल डायग्नोसिस किया जाता है किसी भी डिसीज का वो, और उसके बाद उसकी ट्रीटमेंट। तो इतने जो पॉइंट्स है वो हमने पार्ट 1 एंड 2 में ऑलरेडी डिटेल में जो डिस्कस किए हैं। तो फिर भी एक शॉर्ट रिवीजन जैसा हम देख लेते हैं कि RHEUMATOID ARTHRITIS मतलब कि autoimmune disorders, कि जैसे हमने सीखा कि जब हमारी इम्यून सिस्टम ही डिफेक्टिव हो जाती है इन प्लेस ऑफ इफेक्टिव, कि जब इफेक्टिव इम्यून सिस्टम होती है तब हमें किसी भी तरह की डिसीज या डिसऑर्डर नहीं होते, because हमारी जो रोग प्रतिकारक शक्ति जो हम कहते हैं, हमारी जो इम्यूनिटी होती है वो काफ़ी पावरफुल होती है। बट जब इम्यून सिस्टम डिफेक्टिव बनता है, जिसके कारण वो इम्यून सिस्टम हमारे ही बॉडी की हेल्दी सेल्स वगैरह पे इफेक्ट करके डायरेक्टली उनका इन्फ्लेमेशन करता है, और जिसके कारण जब इस टाइप की कंडीशन हमारे joints के लिए फॉर्म होती है कि जब इसके कारण हमारे joints अफेक्ट होते हैं, तो आगे जाके जो कंडीशन फॉर्म होती है उसको हम कहते हैं RHEUMATOID ARTHRITIS, कि जिसके अंदर warm, swollen and painful joints जो है वो देखे जाते हैं। तो इस तरह से जो हमारे हेल्दी joints होते हैं वो RHEUMATOID ARTHRITIS के अंदर स्पेशली ये जो पेशेंट जो हम देख रहे हैं तो जॉइंट का हो जाता है इन्फ्लेमेशन।
और स्वेलिंग, इन्फ्लेमेशन, बोन इरोजन होते हैं, जो साइनोवियल मेम्ब्रेन है उसका भी स्वेलिंग होता है, कार्टिलेज डैमेज होती है, joints के बीच में जो स्पेस होती है वो रिड्यूस हो जाती है। तो ये अलग-अलग हमें कैरेक्टरिस्टिक्स देखने को मिलते हैं ये डिसीज़ के अंदर। उसके हमने कोजेस जाने कि एक जेनेटिक रीज़न है कि जो फैमिली हिस्ट्री या फिर हम मेडिकल हिस्ट्री देखें, फैमिली हिस्ट्री, तो family history and genetics responsible है कि जो फैमिली ट्री के अंदर आगे जाके किसी भी पर्सन को RHEUMATOID ARTHRITIS हो सकता है अगर प्रीवियसली किसी को RHEUMATOID ARTHRITIS डिसीज थी। फिर जो हमारे इम्यूनोलॉजिकल रिएक्शंस है वो अफेक्ट करती है, ये एक रीज़न बन जाता है auto immune responses and inflammatory reactions in joint and tendon sheath, और जिसके कारण appearance of rheumatoid factor in blood and synovium, rheumatoid factors बढ़ते जाते हैं and perpetuation of inflammatory process and जिसके कारण लास्ट में cartilage destruction, articular cartilage destruction. तो ये सब है कोजेस और रीज़न। उसके बाद एपिडेमियोलॉजी हमने सीखी कि at least 1 to 3% of total population world wide is already affected by rheumatoid arthritis and age group है उसके लिए सबसे ज़्यादा जो effective 30 to 50 and womens are affected 3 और 4 times more commonly than men. Sign and symptoms ने हमने देखे कि फटीग होता है, वेट लॉस होता है, swollen joints, tender and warm joints, fever होता है पेशेंट को, loss of appetite, weight loss, joint stiffness वगैरह देखे जाते हैं। उसके बाद उसके मेन चार stages, pre clinical, synovial destruction and deformity. तो जब हम ये मेडिसिन से उसके TREATMENT करते हैं तो TREATMENT में जो मेडिसिन यूज़ होती है उनका यही एक मोटिव होता है कि जिससे हम ये जो स्टेजेस के बीच में एक जो टाइम है ये टाइम को हम कर सके प्रोलॉन्ग, कि ये जो टाइम पीरियड है कि स्टेज 1 से लेकर स्टेज 2 में जाने का टाइम, 2 में से 3 में जो टाइम होता है और फिर लास्ट में 3 में से 4, तो वो टाइम को एनहांस करके हम डिसीज को जो है वो मैनेज करते हैं। तो ये उसके चार स्टेज और चारों स्टेज के अंदर लास्ट में तो क्या होता है, बोन इरोजन होता है, डिफॉर्मिटी देखने को मिलती है, स्वेलिंग होता है एंड इन्फ्लेमेशन होता है साइनोवियल मेम्ब्रेन का एंड कार्टिलेज का भी होता है डिग्रेडेशन। तो ये चारों स्टेज ऑलरेडी हमने डिटेल में आपको सिखाए हैं पार्ट 2 के अंदर। तो यहाँ पे जो आई बटन है उस पर क्लिक करके आप प्रीवियस दोनों पार्ट देख सकते हैं। ऑल्सो उसके लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दी गई है। डायग्नोसिस भी हमने सीखा था कि प्राइमरी डायग्नोसिस आप करते हैं साइन एंड सिम्टम्स पर से, एंड डिटेल डायग्नोसिस के लिए हम एक्सरे निकालते हैं, एंड नॉर्मल और डिफेक्ट दोनों के कंपैरिजन से हम कि ये normal hand and rheumatoid arthritis के अंदर हम एक्सरे से पता लगाते हैं कि जब हमें देखने को मिलते हैं बोन इरोजन, बोन डिस्प्लेसमेंट, तो पता चल जाता है, कंफर्म हो जाता है ये RHEUMATOID ARTHRITIS। और ज़्यादा कंफर्मेशन के लिए हम अलग-अलग एक्सरे परफॉर्म करते हैं, एज वेल एज नॉड्यूल्स का आइडेंटिफिकेशन किए, जो नॉड्यूल्स फॉर्म होते हैं अलग-अलग, कि अल्सर जैसे नॉड्यूल्स फॉर्म होते हैं, नॉर्मल स्वेलिंग वाले, इन्फ्लेमेशन वाले ये नॉड्यूल्स फॉर्म होते हैं, नॉर्मल टाइप के जो नॉड्यूल्स फॉर्म होते हैं तो उससे भी पता चलता है। एंड हेमेटोलॉजिकल डायग्नोसिस की जो ब्लड काउंट करते हैं हम, फिर elevated level of ESR, CRP and also the rheumatoid factor. और ज़्यादा कंफर्मेशन के लिए हम रोज वालर टेस्ट भी परफॉर्म करते हैं to detect this rheumatoid arthritis। तो अब बात होती है कि MANAGEMENT AND TREATMENT की, कि जो हमारा आज का लेक्चर का मेन टॉपिक है कि how to manage this disease and how to make proper treatment. तो ये वाला सेंटेंस आप पढ़ोगे तो काफ़ी आपको, अ, टेंशन जैसा हो जाएगा कि there is no cure for rheumatoid arthritis, there is no cure. कि एक बार समझो कि किसी को RHEUMATOID ARTHRITIS होता है तो there is no cure, but अलग-अलग जो हमने ट्रीटमेंट्स एंड MANAGEMENT की जो टेक्निक्स को रिसर्च करके फाइंड आउट किया है, उससे ये डिसीज को जो प्रोग्रेशन है, मतलब कि जो स्टेजेस है, उसको हम डिले कर सकते हैं। Of the disease, alleviate the symptoms, कि सिम्टम्स को एलिविएट करे, रिड्यूस करने का कर सकते हैं, एंड रिड्यूस फंक्शनल लिमिटेशन। साथ में पेशेंट को सपोर्टिव केयर दे सकते हैं, पैलिएटिव केयर वगैरह दे सकते हैं टू दैट पर्टिकुलर पेशेंट। तो जो TREATMENT और MANAGEMENT के लिए एक ऑप्शन है फर्स्ट आपके पास मेडिकेशन का। मेडिकेशंस के बाद सेकंड ऑप्शन रहता है पेशेंट की SURGERY का। थर्ड है disease modifying anti rheumatic drugs, जिसको हम कहते हैं DMARDs, and immuno adsorption therapy, वो आपके पास एक ऑप्शन है थेरापी का। तो जानते हैं डिटेल में सभी के बारे में। तो इस तरह से TREATMENT का जो progression, average treatment duration for 4 years, तो एस्पिरिन से आप स्टार्ट करते हो तो एस्पिरिन के बाद समझे कि पेशेंट को आप एस्पिरिन प्लस स्टेरॉइड्स देते हैं एंड कुछ पेशेंट को aspirin plus steroid plus DMARD तीनों भी प्रेफर किए जाते हैं कि यह है original rheumatoid arthritis treatment pyramid from between 1950 to 1980। तो जो लेटेस्ट रिसर्च के अकॉर्डिंग टू जो हम अलग अलग टेक्निक्स और मेथड्स प्रीफर करते हैं, जिसके अंदर सबसे पहले हम बात कर सकते हैं ये मेडिकेशंस की। तो मेडिकेशंस के अंदर नसेड्स मतलब कि non steroidal anti inflammatory drugs की, जिसको हम नसेड्स कहते हैं, तो are medicines that are widely use to relieve pain, reduce the inflammation and bring down a high temperature. कि जब पेशेंट के जो साइन एंड सिम्टम्स हमने देखे तो एक तो पेशेंट को हो रहा है इन्फ्लेमेशन, कि पेशेंट के अंदर हम जो है वो इन्फ्लेमेशन देख रहे हैं, तो एक हमारा सिम्टम है इन्फ्लेमेशन। इन्फ्लेमेशन के बाद फीवर भी कुछ पेशेंट्स को देखने को मिलता है इसके अंदर, प्लस पेन होता है। तो ये तीनों सिम्टम्स को मिनिमाइज करने के लिए हम पेशेंट को नसेड्स दे सकते हैं, non steroid anti inflammatory drugs. कैसे मेडिसिन को जो क्या करती है, रिलीव द पेन, पेन को कम करती है, इन्फ्लामेशन को भी रिड्यूस करती है and bring down a high temperature. की जब पेशेंट का टेम्परेचर हाई होता है तो उसको डाउन करके फीवर को ट्रीट करती है, रिड्यूस करती है पेन एंड रिड्यूस करती है inflammation. So they are often used to relieve the symptoms of headaches, painful periods, uh, sprains and strains, cold and flu. Also the arthritis and other causes of long-term pain, and reduce the inflammation and relieve the pain. तो ये था basic use non steroidal anti inflammatory drugs का। तो ये मेडिसिन्स को हम आर्थराइटिस के अंदर काफ़ी प्रीफर करते हैं, स्पेशली जो medication for rheumatic arthritis RA के लिए जब हम non steroidal anti inflammatory drugs prefer करते हैं तो उसके अंदर सबसे टॉप ऊपर और प्रायोरिटी में रहती है ये एस्पिरिन की। एस्पिरिन जो है अलग-अलग उसके है, अ, कि समझे कि डिले रिलीज आती है, सस्टेन रिलीज आती है, एक्सटेंडेड रिलीज आती है, इमीडिएट रिलीज भी आती है, प्लस एस्पिरिन की एफर्वेसेंट टैबलेट भी आती है। तो बहुत सारे अलग-अलग उसके वर्जन्स आप यूज़ कर सकते हैं डिपेंड ऑन द पेशेंट के पेशेंट को किस टाइप की ज़रूरत है उसके अकॉर्डिंग तो आप एस्पिरिन दे सकते हैं।
सेकंड ऑप्शन है आपके पास आइबुप्रोफेन का, कि ये वाली आइबुप्रोफेन 200 हंड्रेड coated tablets की for fast effective pain relief, कि जब पेशेंट को बहुत ही पेन होता है कि जब वो टॉलरेट नहीं कर सकता वो पेन को, तो पेन सेंसेशन को रिड्यूस करने के लिए हम non steroidal anti inflammatory drugs देते हैं। प्लस उसका इन्फ्लेमेशन भी काफ़ी थोड़ा बहुत कंट्रोल होगा, जिससे कारण पेन से रिलीफ मिलेगा एज वेल एज इन्फ्लेमेशन से। ऐसे ही हम इंडोमेथासिन के जो कैप्सूल है उसको भी प्रीफर कर सकते हैं, नेप्रोक्सेन की टैबलेट्स। तो ये जो oral tablet doses form from non steroid anti inflammatory drugs as well as जो कॉक्स टू इनहिबिटर्स है कि लाइक सेलेकॉक्सिब एंड वाल्डेकॉक्सिब भी हम यूज़ करते हैं टू ट्रीट RHEUMATOID ARTHRITIS. तो जो ये मेडिकेशंस है second of non steroid anti inflammatory drug के बाद वो है एनाल्जेसिक्स। तो analgesics are medicines that are use to relieve the pain. ये जो आपने क्लासिफिकेशंस देखा होगा एनाल्जेसिक ड्रग का कि दो टाइप की है, एक है पेरिफेरली एक्टिव एंड सेकंड है सेंट्रली एक्टिंग। तो पेरिफेरली एक्टिंग जो एनाल्जेसिक ड्रग्स है उसके अंदर सैलिसाइलेट्स क्लास की है, एस्पिरिन एंड डाइफ्यूनिसल है। अदर नसेड्स के अंदर आइबुप्रोफेन है, कीटोरोलैक है, नेप्रोक्सेन है एंड एसिटामिनोफेन की जिसको हम कहते हैं पैरासीटामोल। तो ये मेडिसिन्स जो है वो काफ़ी इफेक्टिव है टू रिलीव द पेन, या फिर एज अ पेन किलर भी उनको हम कहते हैं। Weak weak narcotics, tramadol, strong narcotic like morphine, codeine वगैरह की हम यूज़ करते हैं इसके अंदर। तो they are known as a pain killers और pain relievers. Technically the term analgesic refers to an medication that provide the relief from pain without putting you to sleep और making you loss of consciousness. ये मेडिकेशंस ऐसी है कि आपको कॉन्शियस रख के ही, आपको कॉन्शियस रख के ही आपकी जो पेन सेंसेशन है उसको रिड्यूस कर दे, जिसके कारण उनको pain relievers as well as pain killers कहते हैं हम। तो ये पेन किलर्स के अंदर जो हम मेडिकेशंस प्रेफर करते हैं, तो pain killers in some cases you may be advise to use pain killers such as paracetamol और combination of paracetamol and codeine और morphine to relieve the pain associated with the rheumatoid arthritis.
कि जो साइन एंड सिम्टम्स के बेसिस पे जब हम ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं पेशेंट की, तो उस वक्त सबसे पहले आपने उसका इन्फ्लेमेशन कम करने के लिए non steroidal anti inflammatory drugs दी, प्लस पेन रिड्यूस करने के लिए आप साथ में एनाल्जेसिक मेडिसिन भी ट्राई कर सकते हैं कि लाइक पैरासीटामोल है, उसके साथ कॉम्बिनेशन में कोडिन है, मॉर्फिन है, तो उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। एज वेल एज जो एसिक्लोफेनेक है, एसिक्लोफेनेक, डाइक्लोफेनेक वगैरह भी आप कॉम्बिनेशन में देख देते दे सकते हैं। एज अ इनका जो यूज़ है एज अ सिर्फ पेन किलर है, ऐसा नहीं है कि ये मेडिसिन इन्फ्लामेशन को कम कर देगी या फिर जो डैमेज हुआ हुआ जॉइंट है उसको कम्प्लीटली क्योर करेगी, ऐसा नहीं है। ये मेडिसिन का काम सिर्फ एक ही है, reduce the pain sensation, reduce the pain sensation, कि जो पेन सेंसेशन होते हैं उनको रिड्यूस करने का ही काम करेगी, कि लाइक पैरासीटामोल और उसके साथ कॉम्बिनेशन में आप कोडिन लेते हो या फिर मॉर्फिन। तो ये सेंटेंस इसीलिए जो नीचे की ओर लिखा है वो आप अच्छे से रीड करिए। तो this medicines do not treat the inflammation in your joints, but they may be helpful in relieving the pain. कि जब किसी को काफ़ी दर्द हो रहा है, पेन हो रहा है, तो उसके पेन के सेंसेशन को कम करने के लिए के लिए उसको कॉन्शियस रख के ही उसके पेन सेंसेशंस को रिड्यूस करने के लिए हम उसको ये एनाल्जेसिक मेडिसिन्स देते हैं। उसके बाद हमारे पास ऑप्शन है ये ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स का, कि corticosteroids are steroidal medications given to rheumatoid arthritis patient to reduce the inflammation and help to regulate autoimmune activity. कि जब हमने ये कोजेस देखे थे कि ऑटो इम्यून एक्टिविटी डिस्टर्ब हो जाती है तो उसको नॉर्मल करने के लिए, टू नॉर्मल दिस और to regulate the autoimmune activity, we use this glucocorticoids to patient of rheumatoid arthritis. They are steroidal medications. तो दो टाइप से आप यूज कर सकते हैं। एक तो नसेड्स की जो हमने बात की कि जो है non steroidal, non steroidal anti inflammatory drugs, ऐसे ही ये ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स कैसे है, स्टेरॉइडल है, ये भी एंटी इंफ्लेमेटरी है, रिड्यूस करती है पेन सेंस इन्फ्लेमेशन को, मतलब कि वो भी एंटी इंफ्लेमेटरी हुई, but they are steroidal anti inflammatory drugs, they are one type of steroidal anti inflammatory.
तो ये आपको अच्छे से याद रखना है रिगार्डिंग ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स के। जब ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स यूज होते हैं तब आपके माइंड में एक होना चाहिए कि ये कौन से क्लास के ड्रग है, तो they are steroidal medications. तो एमसीक्यू में भी पूछा जा सकता है कि which of the following steroidal anti inflammatory drug is use to treat rheumatoid arthritis. तो उस वक्त आपको कॉर्टिकोस्टेरॉइड की जितनी भी अलग-अलग मेडिकेशन है उसको याद रखना है। Corticosteroids have been used for over 5 decades to help to treat rheumatoid arthritis symptoms. 5 decade, 5 decade मतलब कि एटलीस्ट 50 इयर्स से और उससे भी ज़्यादा समय से ये यूज होती आई है glucocorticoids. Often times you will hear the corticosteroid referred to as a glucocorticoids. Corticosteroid is equal to glucocorticosteroids या फिर ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, दोनों उसके लिए सेम नाम है। तो उसकी जो क्लास की जो फेमस मेडिसिन है ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स के अंदर, तो वो है प्रेडनिसोलोन। तो यहाँ पे आप जो प्रेडनिसोलोन्स की जो टैबलेट्स देख रहे हैं वो प्रेफर की जाती है। तो उसका जो काम क्या है, तो सबसे पहले ये नीचे रेड वाला पॉइंट आप पढ़िए, slow joint damage cause by inflammation. Joint का जो डैमेज है उसको क्या करती है ये, स्लो करती है, स्लोवर करने का काम करती है। मतलब कि क्या हुआ, वो जो स्टेजेस थे कि जो डिसीज के जो 4 स्टेज थे वो स्टेजेस को क्या करने का काम करेगी ये मेडिसिन्स, प्रोलॉन्ग करेगी। प्लस उनका जो टाइम पीरियड है वो एनहांस करेगी, जिसके कारण पेशेंट को जो है वो आप लॉन्ग टाइम तक नॉर्मल रख सकते हैं कि जिससे डिसीज के सीवियरिटी ज़्यादा इंक्रीज ना हो। तो patient who develops new rheumatoid arthritis are offer prednisolone either a low dose of 7.5 mg और अराउंड 5 mg daily. के सबसे पहले आप लो डोज से उसकी ट्रीटमेंट चालू करते हैं एंड ज़रूरत पड़े समटाइम्स एट हाई डोज 60 mg daily. कि कई बार आप स्लो डोज से स्टार्ट करोगे, लोअर डोज से, एंड धीरे धीरे उसका डोज इंक्रीज कर सकते हैं, quickly reducing to the low dose over a few weeks and then continue the low dose treatment to control the joint destruction. तो हायर डोज भी आप ज़्यादा दिन तक नहीं दे सकते बिकॉज ये स्टेरॉइड है। तो स्टेरॉइडल मेडिकेशंस को काफ़ी जो है वो मैनेजमेंट के साथ, डायरेक्शंस के साथ फिजिशियन से ही लेनी होती है, जिसके कारण उसका लोअर डोज आप, अ, कंटिन्यू रखते हो ट्रीटमेंट के अंदर, कि जो क्या करेगी फिर आगे जाके स्लो डाउन करेगी जॉइंट डैमेज की जो होता है इन्फ्लेमेशन के कारण, because they are steroid और एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स।
उसके बाद जो आपके पास एग्जाम्पल है मेडिकेशंस के अंदर disease modifying rheumatic drugs. So जो नेक्स्ट ऑप्शन है हमारे पास मेडिकेशंस के अंदर वो है DMARDs. काफ़ी फेमस क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट ड्रग्स की जो बहुत बार मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के अंदर पूछी गई है। तो डी मतलब कि डिसीज, एम मतलब कि मॉडिफाइंग, ए मतलब कि एंटी, उसका फिर आर मतलब कि रूमेटिक एंड डी मतलब कि drug. Disease modifying anti rheumatic drugs की जिसको हम कहते हैं DMARDs. तो there are use with non steroidal anti inflammatory drugs and और प्रेडनिसोलोन टू स्लो। उसका ये रीज़न आप समझो क्यों हम देते हैं DMARDs, to slow joint destruction cause by rheumatoid arthritis over time की। जैसे जैसे स्टेजेस आगे स्टेजेस में ये डिसीज बढ़ती जाती है तो उसके कारण जो ये जॉइंट डिस्ट्रक्शन होते हैं उसको स्लो करने के लिए, because हमने पहले ही देखा कि there is no cure for this rheumatoid arthritis, just हमारे पास ये ऑप्शन है मेडिकेशन से कि जिससे हम उसके जो स्टेजेस है उसको क्या करते हैं, डिले करते हैं या फिर उसको हम करते हैं प्रोलॉन्ग। तो उसी के लिए ये ऑप्शन है कि widely use to manage the condition of rheumatoid arthritis की, जिसके अंदर ये मेडिसिन की जो एग्जाम्पल है most IMP for examination, most most IMP. तो मिथोट्रिक्सेट यूज होती है, injectable gold, penicillamine, aza azathioprine, chloroquine, hydroxy chloroquine, sulfasalazine and oral gold. तो ये जो मेडिसिन है वो सभी है डीमार्ड कि वाइडली यूज होती है to treat the condition of a rheumatic arthritis और उसका जो काम है to slow joint destruction, to slow the joint destruction. और आप कॉम्बिनेशन में यूज कर सकते हैं with non steroidal anti inflammatory drugs and steroidal inflammatory drugs like prednisolone. तो ये थी DMARDs के बारे में हमने जाना। उसके बाद है biological response modifiers and monoclonal antibody. तो मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज की जिसके पीछे खासकर लगता है M A B and biological response modifiers, ये दोनों मेडिसिन के लाइक एबाटासेप्ट, तो बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स मॉडिफायर है कि this drugs directly modify the immune system by inhibiting the protein called cytokines which contributes to inflammation. कि इन्फ्लेमेशन के लिए जो ज़रूरी कारणभूत जो फैक्टर्स है कि लाइक साइटोकाइंस कि जो हमने पैथोफिजियोलॉजी के अंदर देखे थे कि लास्ट में साइटोकाइंस तैयार होते हैं और फिर आगे इन्फ्लेमेशन के पीरियड्स स्टार्ट हो जाते हैं कि अलग-अलग स्टेजेस में फिर इन्फ्लेमेशन और आगे बढ़ता है और लास्ट में कंप्लीटली डैमेज होता है हमारा वो जॉइंट, कि जॉइंट्स के जो कार्टिलेज है, टेंडन है, लिगामेंट्स है, बोन्स इरोजन स्टार्ट होता है, साइनोवियल मेम्ब्रेन डैमेज होती है। तो इसके लिए जो रिस्पॉन्सिबल जो प्रोटीन है कि, अ, साइटोकाइंस उसको इनहिबिट करती है। तो this drugs directly modify immune system by inhibiting the protein called cytokine which contribute to inflammation. जैसे टीएनएफ अल्फा मेडिसिन से कि एंटी ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर्स कि जो हम ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर के जो भी एक रीज़न बनता है ये इन्फ्लेमेशन के लिए, तो उसको जैसे हम इनहिबिट करते थे वैसे ही ये जो मेडिसिन है वो इनहिबिट करती है साइटोकाइंस को। तो उसके एग्जांपल है एबेटासेप्ट एंड एटाने, एटानेरसेप्ट। तो दोनों के पीछे ये सेप्ट लगता है, वो आपको याद रखना है, एटानेर और एबेटा और ये सेप्ट। उसके अलावा जो मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ के अंदर इन्फ्लिक्सिमैब वाइडली यूज होती है, अडालिमुमैब एंड एनाकिनरा। तो ये ऐसी मेडिसिन है कि जो biological response modifiers as well as monoclonal antibodies class की ये मेडिकेशन है कि जिसको हम यूज़ करते हैं to manage the condition of a rheumatoid arthritis. उसके बाद हमारे पास ये जो मेडिसिन्स के बाद थेरापी और सर्जरी का ऑप्शन है, उसमें हम देखेंगे थेरापी। तो मेडिसिन्स उतनी थी कि जो हमने प्रीवियस स्लाइड तक देखी कि non steroidal anti inflammatory drugs आप यूज़ करते हैं, एनाल्जेसिक यूज़ करते हैं, स्टेरॉइडल यूज़ करते हैं, मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ में से यूज़ करते हैं, बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स मॉडिफायर यूज़ करते हैं। तो मेडिकेशंस इतनी है। उसके बाद मेडिकेशंस के साथ साथ ज़रूरी है अलग-अलग थेरापीज परफॉर्म करना, और जिसके अंदर प्रोटीन इम्यूनो एड्सॉर्प्शन थेरापी। तो this is not a drug but therapy that filter the blood. ये थेरापी क्या करती है, हमारे ब्लड को फिल्टर करती है, ब्लड को फिल्टर करने का काम करती है। क्यों फिल्टर करते हैं? To remove the antibodies and immune complexes that promote the inflammation. कि फिल्टर करके हम जो एंटीबॉडीज थे, इम्यून कॉम्प्लेक्सेस थे, इम्यून सेल्स है वगैरह को हम क्या कर लेते हैं, फिल्टर करते हैं बाय फिल्टर दिस ब्लड। और फिर क्या करेंगे, जो फिल्ट्रेशन के बाद जब ये एंटीबॉडी और इम्यून सेल्स रिमूव हो गया होगा, वो ब्लड फिर से पर्सन्स के अंदर हम ट्रांसफ़र करेंगे। तो जिसके कारण क्या होगा कि जो ये एंटीबॉडीज़ थे कि जो हमारे हेल्दी सेल को टारगेट करते थे, वो हमने फिल्टर करके उनको रिमूव कर दिया। तो ये एक ऑप्शन है। तो इसके आप यहाँ पे डायग्राम के अंदर देखो तो काफ़ी मज़ा आएगा। सबसे पहले देखिए कि स्टेज वन, यहाँ से जो डायग्राम के अंदर जो एरो जा रहा है उसके अकॉर्डिंग टू आप समझिए। तो फर्स्ट पॉइंट, पर्सन का जो ब्लड है वो लिया जाता है, होल ब्लड। फिर यहाँ पे क्या हो रहा है, सेकंड एंटीकोएगुलेशन साथ में दिया जाता है, जिसके कारण वो ब्लड का कोएगुलेशन ना हो, तो एंटीकोएगुलेशन दिया जाता है। और फिर किया जाता है सेल सेपरेशन एंड फिल्ट्रेशन यहाँ पे हुआ। अब क्या करते हैं देखो यहाँ पे कि फिल्ट्रेशन के बाद अपने जो ये प्लाज्मा रिमूव कर लिया है, ये प्लाज्मा को आगे ले जाती है और वहाँ से उसके अंदर से एंटीबॉडीज़ वगैरह जो है वो रिमूव करके ये येलो लाइन जो वापस आ रही है, नंबर चार पाँच नंबर का एरो, ये छः नंबर का एरो, तो फिर से प्लाज्मा जो है वो कम्प्लीटली फिल्टर होके यहाँ पे आ गया कि जिसमें अब किसी भी तरह के एंटीबॉडीज़ और इम्यून सेल नहीं है। फिर जो आपने सेपरेट करके रखे थे ये जो ब्लड सेल, फिर से यहाँ पे ब्लड सेल की जो आरबीसी डब्ल्यूबीसी हो गए प्लस प्लाज्मा होगा, वो सब एक दूसरे के साथ फिर से यहाँ पे रिटर्न स्टेप में कंबाइन हो जाएंगे। और ये सेवन्थ नंबर वाला स्टेप कि वही ब्लड फिर से पेशेंट को जो है वो दूसरी साइड से उसके बॉडी के अंदर एंटर हो रहा है। तो इस तरह से इम्यूनो एड्जॉर्प्शन थेरापी कि जिसके अंदर क्या किया जाता है, ब्लड को फिल्टर किया जाता है। तो ये टेक्निक आपको अच्छे से याद रखनी है और इम्यूनो एड्जॉर्प्शन थेरापी। अब थेरापीज के बाद हमारे पास ऑप्शंस रहते हैं अब SURGERY के, कि सर्जरी के अंदर फर्स्ट ऑप्शन है वो है ऑस्टियोटॉमी। तो ऑस्टियोटॉमी मतलब कि जो प्लेट लगाई जाती है आर्टिफिशियली कि जो जॉइंट पे, कि जॉइंट के जो पार्ट पे remove the wedge and attach the plate at that place. क्या आप यहाँ पे डायग्रामेटिकली तो देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन अब थोड़ा उसका देखते हैं। तो ऑस्टियोटॉमी वो वर्ड का सबसे पहले तो आप मीनिंग समझ लो, तो उसका मीनिंग क्या है, टू कट बॉन। तो रिमूव या फिर सबसे पहले क्या किया जाता है, बॉन को कट किया जाता है। बॉन कटिंग भी कह सकते हैं उसको आप, bone, bone cutting and replacement और joining. This procedure is used to increase stability by redistributing the weight on the joint. कि जॉइंट के ऊपर जो वेट आ, वेट पूरा जो पड़ता है, वजन जो पड़ता है हमारे जॉइंट्स के ऊपर, तो वो जॉइंट्स को रीडिस्ट्रीब्यूट करने के लिए कि जिसके कारण यहाँ पे ज़्यादा प्रेशर या फिर वेट जनरेट ना हो। एंड उसके लिए क्या किया जाता है कि ये जो आप देख सकते हैं ये वाला प्लेट का पोर्शन, कि इतना पोर्शन जो है वो सर्जरी से कट किया है और वहाँ पे ये जो प्लेट का पोर्शन जो है वो लगाया दिया गया है। मतलब कि बॉन को कट किया गया कि जो बॉन का जो यहाँ पे ज़्यादा इरोजन था, जो जो ज़्यादा डैमेज वाला पार्ट था, वो सर्जरी करके रिमूव करके वहाँ पे आर्टिफिशियल प्लेट जो है वो लगाई जाती है। तो आप ये देख सकते हैं कि प्लेट से वो जो पोर्शन है कि स्टेप वन के अंदर आप देखो सबसे पहले यहाँ पे ये जो येलो लाइन दिखाई है कि ये वाला पार्ट पे आपको जो है वो कट करना है। तो ये था आपके लिए स्टेप वन के अंदर, ये आपका कहते हैं हम टारगेट साइट, हम कह सकते हैं कि टारगेट साइट। ये टारगेट साइट को अब फर्दर स्टेप टू के अंदर आप कट करके उसको रिमूव कर रहे हैं। एंड स्टेप थ्री के अंदर वहीं पे प्रॉपर ये जो प्लेट है वो प्रॉपर अटैच की जाती है कि वहाँ पे ये जो प्लेट है कि एक टाइप की जो इसको हम क्या कर-, कहते हैं, एक टाइप की ये मेडिकल डिवाइस है, मेडिकल डिवाइसेस की जो सपोर्ट करते हैं, ये किसका काम करेगी, सपोर्ट करने का।
कि जो वेट डिस्ट्रीब्यूशन की जो हम बात कर रहे हैं कि वेट डिस्ट्रीब्यूशन के लिए कि जो हमें वेट का प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन करना है तो उसके लिए ये जो प्लेट है वो एक टाइप के सपोर्ट का काम करेगी। तो आप इस तरह से जो स्टेप बाय स्टेप उसका जो एक्सरे देखो तो एक्सरे के step one, step two and step three के बाद ये प्रोसेस जो है वो कम्प्लीटली कंप्लीट होती है कि जिसको हम कहते हैं ऑस्टियोटॉमी। तो बॉन को कट किया जाता है और वहाँ पे उसको सपोर्ट दिया जाता है बाय प्लेट, जिससे आप वेट रीडिस्ट्रीब्यूट कर सको और जिसके कारण जो है वो पेशेंट को थोड़ी पेन में से आप रिलीफ दे सकते हैं। उसके मूवमेंट जो है कि मेनली कि इसके अंदर पेशेंट डिस्टर्ब का होता है कि जब RHEUMATOID ARTHRITIS होता है, joints डैमेज होते हैं, तो joints से ही हम अलग-अलग परफॉर्म करते हैं कि जो हमारे हैंड्स की मूवमेंट है, लेग्स की मूवमेंट है, हमारे शोल्डर की मूवमेंट करते हैं, तो सभी मूवमेंट के लिए हेल्पफुल होते हैं हमारे joints. और जब joints ही पेनफुल हो जाते हैं तो लाइफ काफ़ी डिस्टर्ब होती है, डिस्कम्फर्ट फील होता है। तो फिर से पेशेंट की लाइफ के अंदर कंफर्टनेस लाने के लिए हम ये अलग-अलग जो टेक्निक्स परफॉर्म करते हैं उसी में से ये एक है सर्जरी ऑफ ऑस्टियोटॉमी की, जिससे पेशेंट को काफ़ी हद तक कंफर्टेबल फील होता है कि जिसके कारण ये जो डायरेक्टली ये आप देखो तो ये ऊपर वाला बॉन ए और नीचे वाला बॉन बी, तो जो ए वाले बॉन का जो प्रेशर समझो कि बी पर आता है और यहाँ पे जब इन्फ्लेमेशन हो और उसके कारण जैसे ही आप थोड़ा सा भी प्रेशर लगाओ तो तुरंत पेन सेंसेशन होते थे। तो ये जब ये सपोर्ट आएगा बीच में प्लेट कि जिससे वेट डिस्ट्रीब्यूट होगा, जिसके कारण पेन सेंसेशन काफ़ी हद तक आप रिड्यूस करवा सकते। तो ये है सर्जरी। तो वो था ऑस्टियोटॉमी, दोनों अच्छे से आपको याद रखते हैं। ऑस्टियोटॉमी का मतलब टू कट द बोन। तो वो तो हमने एक्सरे देखा, ये वाले डायग्राम से भी आप समझ सकते हैं कि ये देखिए कि ये वाली जो प्लेट है कि ये जो प्लेट यहाँ पे अटैच की जाती है बाय रिमूव द वेज और that cut that portion of the bone. Second है जॉइंट रिप्लेसमेंट सर्जरी और आर्थ्रोप्लास्टी जिसको कहा जाता है आर्थ्रोप्लास्टी। तो सिंपली उसको जॉइंट रिप्लेसमेंट सर्जरी या फिर थेरापी हम कहते हैं। तो दिस इज सर्जिकल रिकंस्ट्रक्शन और रिप्लेसमेंट ऑफ ए जॉइंट।
जिससे उसका नाम ही है कि रिकंस्ट्रक्शन किया जाता है जो हमारे जॉइंट है उसका, और उसको हम रिप्लेस ही करते कि आप देखिए ये बिफोर कंडीशन कि RHEUMATOID ARTHRITIS के कारण बोन का ये पोर्शन इरोजन होया आप देख सकते हैं, ये कार्टिलेज का पोर्शन का है या फिर साइनोवियल मेम्ब्रेन्स के जो एरिया का है, कार्टिलेज, लिगामेंट्स, तो सब कुछ डैमेज हुआ हुआ आप देख सकते हैं। तो सर्जरी करके क्या किया जाता है, कंप्लीटली ये पोर्शन ही रिमूव करके रिप्लेस किया जाता है। तो ये बिफोर कंडीशन और आफ्टर द सर्जरी देखिए ये आफ्टर कंडीशन। तो ये वाला जो आर्टिफिशियल पार्ट है कि जिसको हम स्पेशली कहते हैं मेडिकल डिवाइसेस, मेडिकल डिवाइसेस, तो ये मेडिकल डिवाइसेस है वो यहाँ पे पेशेंट को जो है वो सर्जरी करके लगा दी गई है और जो डैमेज पोर्शन थे वो रिमूव कर दिया, मतलब कि कंप्लीटली सर्जिकल रिकंस्ट्रक्शन किया हमने जॉइंट का और साथ में रिप्लेस भी किया। तो successfully use to help the people who otherwise might be in a wheelchair, कि जो व्हीलचेयर पर ही होते, बिकॉज मूवमेंट करने जैसे ही आप पैर आपका ज़मीन पे रखते हो काफ़ी पेन्स होता है, इसके कारण पेशेंट डायरेक्टली व्हीलचेयर पर ही चला जाता है और उसको जब आपको मूवमेंट करानी है तो व्हीलचेयर पे ही उसकी मूवमेंट कराते हैं। तो उसका ये एक दर्द है उसको दूर करने के लिए आप जॉइंट रिप्लेसमेंट सर्जरी करवा सकते हैं, जिससे काफ़ी इफ़ेक्टिव रहती है ये ट्रीटमेंट। और ये जो डैमेज पोर्शन रिमूव करके जब ये रिप्लेसमेंट लगाए जाते हैं तो उससे काफ़ी फ़ायदा होता है पेशेंट को। सो, जैसे हमने नी जॉइंट को रिप्लेस किया, ऐसे हिप जॉइंट है वो भी कम्प्लीटली रिमूव करके नया वहाँ पे लगाया जाता है कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये वाला पोर्शन कि प्लास्टिक का लाइनर होता है वहाँ पे, एसिटाबुलर कंपोनेंट होता है, फेमोरल हेड के जैसे जो हमारे ये बॉल एंड सॉकेट वाले जो जॉइंट्स होते हैं सेम ऐसा ही, एंड ये फेमोरल का स्टेम। तो कम्प्लीटली जो मेडिकल डिवाइसेस बनाए जाते हैं कि वो इस तरह की सर्जरी के लिए हम यूज़ करते हैं। तो joint replacement surgery involves the removal of the joint and resurfacing and relining of the ends of the bone and replacing the joint with an man-made component. ये पॉइंट आप खास समझो कि कैसे कंपोनेंट से हम वो ज्वाइनिंग करते हैं, तो मैन मेड कंपोनेंट्स कि हमने खुद बनाए हुए और उसको हम नाम देते हैं सिंपल अलग-अलग मेडिकल डिवाइसेस।
तो ये मेडिकल डिवाइसेस अलग अलग सर्जरी के अंदर काम करती है, डायग्नोसिस के लिए काम करती है एंड ट्रीटमेंट के लिए हम यूज़ करते हैं कि ये है मैन मेड कंपोनेंट्स और उससे जो है वो रिप्लेसमेंट का हम काम करते हैं। तो this procedure is usually recommended for the people over 50 और who have a severe disease progression कि मेडिसिन से जो ट्रीट नहीं हो रहे हैं तो उसके लिए टोटल नी रिप्लेसमेंट किया जाता है। कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये डिसीज वाला जॉइंट फर्स्ट, अब बॉन्स कट एंड शेप। अब क्या किया जाता है कि जो बॉन है कि ये वाला पोर्शन ये देखो इतना काफ़ी ख़राब हो चुका था, तो सेकंड वाले के अंदर ये बॉन को कम्प्लीटली क्लीन कर दिया गया है। ये वाले बॉन को कम्प्लीटली क्लीन की, जो नीचे वाला बॉन देखो आप सेकंड और ये ऊपर वाला, तो यहाँ पे जो वन और टू था और ये सेकंड वाले में देखे तो बॉन्स कट एंड शेप अच्छे से कट करके उनको शेप दे दिया गया है कि ये वाला भी, ये वाला जो पार्ट डैमेज था वो भी कंप्लीट से कट करके रिमूव करके उसको नया शेप दे दिया है एंड सेम लाइक that जो नीचे का पोर्शन है। अब उसको जो इम्प्लांट्स है वो वहाँ पे लगाए जाते हैं कि लाइक यहाँ पे फ्रिक्शन ना हो उसके लिए ये प्लास्टिक स्पेसर, उसके बाद उसके नीचे मेटल की प्लेट, देन टिबियल कंपोनेंट्स जिसको हम कहते हैं and that is a femoral component की जो फेमोरल, फेम्यूर और टिबिया, टिबियो एंड फेम्यूलर जो ये जो joints है कि ये फेम्यूर और नीचे टिबिया दोनों को जो जॉइंट करने वाले पोर्शन वो हम अच्छे से सेट करके पेशेंट का रिप्लेसमेंट करते हैं of a joint. Typically a new joint will last between 20 and 30 years. तो ये था about the joint replacement surgery और जॉइंट रिप्लेसमेंट थेरापी की जो पेशेंट्स की परफॉर्म की जाती है। सो ये थी जॉइंट रिप्लेसमेंट सर्जरी या फिर जॉइंट रिप्लेसमेंट थेरापी। सिंपली जो डिसीज वाला जो जॉइंट होता है उसको जो है वो कट करके अच्छे से शेप में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है और वहाँ पे जो femoral components and tibial components को एक दूसरे के साथ हम अटैच कर दे, जिसमें प्लास्टिक स्पेसर हेल्प करते हैं एंड मेटल स्पेस प्लेट के मेटल प्लेट नीचे की ओर और ऊपर की ओर रखते हैं प्लास्टिक का स्पेसर के, जिससे फ्रिक्शन जो है वो हम रिड्यूस करवा सके। तो इस तरह से पेशेंट को काफ़ी फ़ायदा होता है। उसके बाद जॉइंट रिप्लेसमेंट सर्जरी और आर्थ्रोप्लास्टी एक और ऑप्शन है, तो जिसके अंदर हम कहते हैं उसको Arthrodesis is also known as a syndesis और आर्टिफिशियल एंकाइलोसिस। तो ये सर्जरी हम स्पेशली जो रिप्लेसमेंट का जो काम करते हैं या फिर जो सपोर्ट देने का काम करते हैं, वो स्पेशली जो एंकल का जो पोर्शन है हमारा, स्पेशली एंकल वाले जो joints है उसके लिए हम ये प्रोसेस ज़्यादातर प्रेफर करते। तो जिसको कहा जाता है arthrodesis and is also known as a syndesis और artificial ankylosis. It is also commonly refer to as a joint fusion, कि जिसको हम जॉइंट फ्यूजन भी कहते हैं। It is a method of surgical joint ossification used to fuse bones in a joint when other treatment do not yield positive result. कि जो हमारे दूसरी जो टेक्निक्स जब पॉजिटिव रिजल्ट्स नहीं देते उस वक्त हम ये टेक्निक से जो एंकल के जो joints है उसको हम जो है उनका ओसिफिकेशन करते हैं, उनको फ्यूज़ करते हैं। कि लाइक यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्क्रू एंड प्लेट वगैरह को यूज़ करके जो हमें ये एक्सरे के अंदर दिख रहे हैं कि ये एक्सरे आप देखोगे तो एक्सरे के अंदर ये जो प्लेट्स जो हमने वहाँ पे लगाई है और ये उसके स्क्रूज की जो कहा जाता है बोन ग्राफ्ट, ये क्या बन जाएंगे, जो प्लेट्स है वो बोन ग्राफ्ट का काम करेगी और उसको वहाँ पे हम अटैच कर रहे हैं। तो ये जो टेक्निक है उसको हम कहते हैं आर्थ्रोडेसिस या फिर उसको सिंडेसिस भी कहा जाता है और आर्टिफिशियल एंकाइलोसिस। तो ये था treatment and management of a rheumatoid arthritis. So message to join our WhatsApp group, send your name, city name and WhatsApp it to 94261 80836 PHARMAROCKS के WhatsApp group. So be updated with the pharma knowledge. For that, subscribe the channel, press on the bell icon and never miss any video of PHARMAROCKS. Also use our mobile application for test series, video lecture and study material. So download this app PHARMAROCKS Android application on Google Play and Apple iPhone app on App Store. कि App Store पे भी आपको ऐप मिल जाएंगी as well as Google Play Store पर से भी आपको मोबाइल एप्लीकेशन मिल जाएंगी। Get the links in a description box. तो study material, online test series, video lecture, printed material, PDF materials, test series with proper explanation, everything available on this app. So get the links from description box and download the apps from App Store as well as from Google Play Store. So good luck and all the best.